उड़ीसा के बालासोर में दो जून यानी शुक्रवार को शाम छह बजकर पचपन मिनट पर तीन ट्रेन आपस में टकराती हैं और इनके टकराने से दो सौ पचहत्तर से ज्यादा लोग मारे जाते हैं। घायल लोगों का आंकड़ा नौ सौ से ज्यादा पहुंच चुका है और ये भारत की अब तक की सबसे भीषण रेल दुर्घटना मानी जा रही है। इस दिल दहला देने वाले हादसे को हम बरसों बरस याद रखेंगे और शायद कुछ सवाल हमारे दिमाग में तैरते ही रहेंगे। क्या कारण था? तकनीकी तो बहुत उन्नति कर चुकी है, फिर भी इस तरह के हादसे क्यों हो जाते हैं? क्या ड्राइवर की गलती थी या कोई तकनीकी खराबी या कोई कारण? खैर, कारण कुछ भी रहा हो, विनाश इसका नतीजा था। और इन दो सौ सालों में यानी दो सदियों में कुछ और रेल दुर्घटनाएं भी याद हुई हैं जो इतिहास के पन्नों पर दर्ज हैं। ऐसी ही एक दुर्घटना दिसंबर दो हज़ार चौदह में हुई थी। सुनामी को तो शायद हम कभी भूल ही पाए। ये वो तबाही थी जिसने कितने ही घर उजाड़ दिए, कितने ही देश तबाह कर दिए। श्रीलंका के कोलंबो से गाले जा रही train the queen of the seas की चपेट में आ गई। लहरों के वेग ने ट्रेन को पूरी तरीके से लील लिया। इसमें सत्रह सौ से ज्यादा यात्री सवार थे। एक भी यात्री जिंदा नहीं बचा। दुनिया में ये अब तक का सबसे भयानक रेल हादसा है। इसके अलावा रूस में जून उन्नीस सौ नवासी की एक शाम को उराल के पहाड़ों में उफा के पास एक हुई रेल दुर्घटना भी कम भयावह और भयानक नहीं थी। तेरह सौ यात्रियों से लदी ये ट्रेन उफा और आसा के बीच से गुजर कर जा रही थी। ट्रेन में सैकड़ों की संख्या में बच्चे थे जो काला सागर के तटों पर वेकेशन कैंप्स के लिए जा रहे थे। पटरी के बगल से गुजर रही एक गैस पाइपलाइन बहुत देर से लीक हो रही थी। पाइपलाइन के लीक होने से गैस का धुआं पूरी घाटी में छा गया था। जैसे ही ट्रेन यहां से गुजरी, पटरियों पर पहाड़ियों की रगड़ से एक चिंगारी निकली और इस छोटी सी चिंगारी से जो धमाका हुआ वो पिचानवे मील दूरी तक देखा गया। इस धमाके की ताकत दस हजार टन टी एन टी के बराबर थी। इस हादसे में पाँच सौ पिचहत्तर से ज्यादा लोग मारे गए और आठ सौ से ज्यादा लोग घायल हुए थे। मरने वालों में एक सौ इक्यासी बच्चे शामिल थे जो कभी घर वापस नहीं लौटे। बिहार में जून उन्नीस सौ इक्यासी में मानसी से सहरसा जा रही पैसेंजर ट्रेन अचानक बेकाबू होकर बागमती नदी में गिर जाती है। उस समय के सरकारी आंकड़ों के हिसाब से हादसे में दो सौ इकसठ लोग मारे गए थे, लेकिन अगर गैर सरकारी आंकड़ों को देखा जाए तो आठ सौ से ज्यादा लोगों की मौतों का दावा किया गया। उफनती हुई नदी से सभी शवों को कभी भी नहीं निकाला जा सका।
महीनों तक बागमती में शव तैरते ही रहे। इस तरह की भयानक रेल दुर्घटनाओं का इतिहास गवाह रहा है, लेकिन एक बात जो निकल कर आती है वो वो है मानवता। यानी ऐसे समय में हम सब लोग इकट्ठे होकर इन लोगों की मदद के लिए आगे बढ़ते हैं। यदि आप में से कोई भी इनकी मदद करना चाहता है और हम अगर इसमें किसी तरह से आपका कोई भी मार्गदर्शन कर पाएं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हम हर संभव प्रयास करेंगे कि आपके किसी सवाल का या आप कहाँ ये मदद पहुंचा सकते हैं इसका जवाब दे सकें।